बहुत आ, कमाल की की सोच है और कमाल का एक विचार है अभिषेक जो निर्देशक है इनका। इसको आप अगर समेट रहे हैं तीन घंटे में तो उसको जीवंत बनाइए, ऐसा लगे कि रामायण आपके सामने घटित हो रहा है। तो अगर इस ये करने में अभिषेक Bihar आर्ट थिएटर अगर सफल होता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी।
नमस्कार, insiderlive देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कोमल। इस बार KalidasRangalaya में रामलीला का मंचन होने जा रहा है जो insiderlive द्वारा आयोजित है और महज तीन घंटे में आप पूरी की पूरी रामलीला देख सकते हैं insiderlive पर लाइव। हमारे साथ मनोज बाजपेयी सर है। सर, insiderlive पहली बार आयोजित कर रहा है, ये पूरी की पूरी रामलीला आयोजित कर रहा है, क्या कहेंगे इस बार?
नहीं, बहुत आ, कमाल की की सोच है और कमाल का एक विचार है अभिषेक जो निर्देशक है इनका। और और तीन घंटे में पूरी रामलीला का अगर मज़ा लोग ले लें, रामलीला सिर्फ एक एंटरटेनमेंट नहीं है बल्कि जीवन का एक सबब है, सबक है। और पहले रात रात भर रामलीला लोग करते थे, लेकिन चूँकि भागा दौड़ की ज़िंदगी हो चुकी है, इसमें यह तीन घंटे का मंचन बहुत ही कारगर साबित होगा और लोगों को न सिर्फ एक बेहतर और एक हेल्दी एंटरटेनमेंट उनका होगा, बल्कि जिसे कहें कि रामायण और पूरी राम की जो लीला है उनको तीन घंटे में ही देखने को और समझने को मिल जाएगा।
आपने रामलीला देखा है गांव में, आप स्टेज शोज़ में काफ़ी एक्टिव रहते थे, स्टेज में पार्टिसिपेट करते थे, तो क्या आपने कभी रामलीला देखा है?
नहीं, रामलीला देखा है, मैं गांव का हूँ और शहर के लोग भी जो हैं मध्यम वर्गीय परिवार के, निम्न मध्यम मध्यम परिवार के, वो भी दिवाली के समय में और दशहरे के समय में रामलीला का हमेशा मज़ा उठाते रहे हैं। और मैं तो दिल्ली में जब मैं पढ़ता था और रंगमंच करता था तो रामलीला देखने जाया करता करता था। तो उसका एक अलग ही एक उत्सव जैसा माहौल जहाँ कहीं भी रामलीला का मंचन होता है। और मैं चाहूँगा कि जब रामलीला का मंचन ये लोग करें तो उसी तरीके से हॉल के अंदर या हॉल के बाहर उसी तरह का उत्सव का माहौल भी क्रिएट करें, ताकि जब दर्शक अंदर जाए तो वो मानसिक रूप से रामलीला का आनंद लेने के लिए तैयार हो। तो अगर आप इस तरह की कुछ चीज़ें करते हैं तो दर्शक दर्शक ज़्यादा से ज़्यादा उस हॉल तक, उस मंच तक या उस ऑडिटोरियम के सभागार के अंदर आने के लिए उत्सुक रहेगा कि। और बच्चे बहुत आते हैं, इसका ध्यान ज़रूर रखा जाए कि बच्चे जो है एक रंगमंच का अनुशासन नहीं जानते हैं, तो आप बच्चों की उस आवाज़ में, बच्चों की उस किलकारी में आप कैसे सबका मनोरंजन कर पाएँ और रामायण का की एक एक जो बातें हैं वो लोगों तक पहुंच पाए, ये निर्देशक और उनके सारे के सारे सहकर्मियों के हाथ में है।
है ना। और मेरी शुभकामनाएं हैं कि पटना में ये रामलीला सिर्फ इसी साल नहीं, आगे आने वाले कई सालों तक, भले ही उसमें अभिनेता बदलते रहें, ये ये आ, कई सालों तक ये परंपरा आ, जिसकी शुरुआत अभिषेक और राकेश और ये सब लोग कर रहे हैं, insider live जिसको सपोर्ट कर रहा है, जिसके ज़रिए ये आ रहा है, ये सालों सालों तक पटना की परंपरा के साथ जुड़ जाए, यही मेरी कामना है। और इसके लिए मैं आप सबको, सारी की सारी टीम को मैं बधाई देता हूँ।
और सर, कलाकारों को क्या कहना चाहेंगे जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, रामलीला में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन कलाकारों को क्या कहना चाहेंगे?
बहुत कठिन है, बहुत कठिन है कि रामायण का पूरा मंचन, रामलीला ज़्यादातर लोग उसको बहुत बढ़ा चढ़ा करके उसका मंचन होता है।
नौ नौ दिनों तक होता था पहले।
जी, नौ नौ दिन तक होता था और चलता ही रहता था। और इसको आप अगर समेट रहे हैं तीन घंटे में तो उसको जीवंत बनाइए, ऐसा लगे कि रामायण आपके सामने घटित हो रहा है। तो अगर इस ये करने में अभिषेक Bihar आर्ट थिएटर अगर सफल होता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।